हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल sai study99 group में। तो जैसा कि फ्रेंड आज हम Khan sir ke notes से भारतीय संविधान के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। बहुत ही बेसिक से इस नोट्स में बताया गया, आपके लिए तो बेनिफिट होगा ये। तो आइए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं भारतीय संविधान के बारे में। तो फ्रेंड्स अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे कि भारतीय संविधान के भाग, पहले भाग को कंप्लीट करेंगे फिर दूसरे भाग को कंप्लीट करेंगे। यानी जो पहला जो भाग होगा वो हमारा संघ एवं उसका राज्य क्षेत्र, यानी एक से लेकर अनुच्छेद चार तक पढ़ेंगे, फिर पाँच से लेकर ग्यारह तक पढ़ेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही टॉपिक पढ़ेंगे, अच्छे से इसे कंप्लीट करेंगे। तो फ्रेंड्स अब हम बात करें भारतीय संविधान के बारे में। सभी के लिए बराबर कानून को हम क्या कहते हैं, संविधान कहते हैं। भारतीय संविधान में बाईस भाग है तथा तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है। तो आज का जो टॉपिक है हमारा भाग एक, संघ और राज्य क्षेत्र के बारे में पढ़ेंगे, अनुच्छेद एक से लेकर चार तक। तो पहला अनुच्छेद क्या कहता है कि भारत राज्यों का संघ है, यानी यूनियन है, अर्थात इसके जो राज्य हैं ये कभी भी टूटकर अलग नहीं हो सकते। जो देश फेडरेशन होते या फेडरेशन को अपनाते हैं वे राज्य टूट सकते हैं, जैसे सोवियत संघ टूटा, अमेरिका टूटा। अब अनुच्छेद दूसरा क्या कहता है कि संसद राष्ट्रपति को पूर्व सूचना देकर किसी भी विदेशी राज्य को भारत में मिला सकता है। ऐसे हम बात करें कि 16 मई 1975 में सिक्किम को भारत के साथ विलय कर दिया गया। पैंतीसवां जो संशोधन था 1974 में किया गया था कि जो सिक्किम है वह एक सह राज्य होगा, और बाद में क्या हुआ, छत्तीसवां संशोधन करवाया गया, उसके बाद 1975 में सिक्किम को बाईसवां राज्य घोषित कर दिया गया। तो फ्रेंड्स अब हम बात करें अनुच्छेद तीसरा, संसद राष्ट्रपति को पूर्व सूचना देकर वर्तमान में किसी भी राज्य का नाम बदल सकता है या वो सीमा को बदल सकता है। तो हम बात कर रहे हैं बिहार से झारखंड, उड़ीसा से ओडिशा नाम रख दिया गया। फ्रेंड्स अब हम बात कर रहे हैं कि अनुच्छेद चौथा क्या कहता है। अनुच्छेद दूसरा और तीसरा किया गया संशोधन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के बाहर रखा गया है, अर्थात इस संशोधन को राष्ट्रपति भी रोक नहीं सकता। तो फ्रेंड्स पहला भाग हमारा कंप्लीट हो गया है। फ्रेंड्स अब हम बात करें भारतीय राज्यों का इतिहास। आज़ादी के समय भारत पाँच सौ बावन से अधिक देसी रियासत यानी राज्यों में टूटा हुआ था। अंग्रेजों ने इन्हें यह अधिकार दे दिया था कि राज्य भारत में मिल सकते हैं या पाकिस्तान में मिल सकते हैं या स्वतंत्र देश के रूप में रह सकते हैं या मांग कर सकते हैं। इन रियासतों को भारत में मिलाने का जो कार्य था सरदार पटेल तथा के मेनन को दिया गया था, जिन्होंने सभी राज्यों को भारत में विलय कराने का कार्य किया। किंतु तीन ऐसे जो राज्य थे जो तैयार नहीं थे। पहला वो राज्य जिसकी हम बात करें जम्मू कश्मीर, यह स्वतंत्र देश बनना चाहता था। यहाँ के जो राजा थे वो हरि सिंह थे, उनका प्रधानमंत्री देखा जाए तो शेख अब्दुल्ला थे। इसी बीच पाकिस्तान के इशारे पर कश्मीर में घुसपैठ होने लगी, जिसके बाद देखा जाए तो 26 अक्टूबर सन उन्नीस सौ सैंतालीस को कश्मीर में विलय पत्र पर हस्ताक्षर करके भारत का अंग बना लिया था। तो उस समय अगर देखा जाए तो जम्मू कश्मीर को लेकर भारत और पाकिस्तान के साथ युद्ध हुआ। युद्ध होने के बाद जम्मू कश्मीर को तो छुड़ा लिया गया, लेकिन पीओके को पाकिस्तान यानी पाकिस्तानी सोल्जरों ने इसको अपने कब्जे में ले लिया था। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं जूनागढ़। यह गुजरात का एक रियासत था जो पाकिस्तान में जाना चाहता था, किंतु सरदार पटेल ने जनमत संग्रह करवा दिया और इसे भारत में मिला लिया गया। अब हम बात करते हैं फ्रेंड्स हैदराबाद। हैदराबाद के जो निजाम थे वो हैदराबाद को पाकिस्तान में मिलाना चाहते थे, किंतु सरदार पटेल ने पुलिस की वर्दी में किसको भेज दिया? सेना को भेज दिया। क्योंकि देखा जाए तो जो निजाम थे वो कहीं ना कहीं हैदराबाद में लोगों के आंदोलनों को कुचल रहे थे। तो इसी बीच में क्या हुआ कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने पुलिस की वर्दी में सेना को भेज दिया था। अब इस ऑपरेशन का नाम क्या रखा गया? ऑपरेशन पोलो रखा गया। इसी के तहत हैदराबाद को भारत में मिला लिया गया। इन सभी रियासतों को मिलाकर एक भारत का निर्माण किया गया। इस भारत को चार राज्य में डिवाइड कर दिया गया, A B C D. A जो है वो ब्रिटिश शासन का है, यानी वह एरिया जहां पे ब्रिटिश का शासन होगा। बी क्या कहता है? प्रिंसली स्टेट होगा, वह राज्य जहां देसी रियासतों का शासन होगा। सी क्या कहता है? कमिश्नरी स्टेट, वह बड़े शहर जहां पर ब्रिटिश का पूर्ण रूप से कब्जा होगा, जैसे अजमेर, भोपाल। और डी क्या कहता है? यूनियन टेरिटरी, जैसे हम बात करें इसमें अंडमान और निकोबार आता है। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि भाषा के आधार पर राज्यों के गठन के लिए एक आयोग बनाया था, उसका नाम था एस के धर आयोग, उन्नीस सौ उनचास में बनाया गया था। किंतु इसने भाषाई के आधार पर राज्यों के गठन का विरोध किया। तेलुगु भाषा के लिए एक अलग राज्य के मांग करते हुए पेटू श्री रामुलु भूख हड़ताल पर बैठ गए और ये छप्पन दिन तक भूख हड़ताल पर बैठे रहे। बाद में इनकी मृत्यु हो गई, तो फलस्वरूप यहाँ पे जनता का और ज्यादा विरोध बढ़ जाता है। नेहरू जी ने 10 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में तेलुगु भाषा के लिए अलग राज्य आंध्र प्रदेश को अलग कर दिया। ये भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था। तो भाषाई आधार पर राज्यों को गठन करने के लिए उन्नीस सौ तिरपन में फैजल अली आयोग का गठन किया गया। इसने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ छप्पन में दिया कि भाषाई आधार पर राज्य को कानूनी मान्यता दे दिया जाए। इस आंदोलन के फलस्वरूप में देखा जाए तो फ्रेंड्स, सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन में पारित हुआ। इसके बाद ए बी सी डी को रद्द करके भाषा के आधार पर चौदह राज्य तथा छह केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। पंजाब राज्य का पुनर्गठन शाह आयोग के सिफारिश पर किया गया था। तो फ्रेंड्स, आपको पता ही होगा कि पंजाब को पेप्सू कहा जाता है। पेप्सू का मतलब होता है Patiala and East Punjab States Union. तो बाद में क्या था यहाँ पे, पंजाब का, पंजाब राज्य का पुनर्गठन शाह आयोग के सिफारिश द्वारा हो गया था।
तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं नागरिकता। कोई भी देश अपने मूल निवासियों को कुछ विशेष अधिकार देता है। इन अधिकारों को हम क्या कहते हैं? नागरिकता कहते हैं। भारत में एक हरी नागरिकता है, अर्थात हम केवल देश के नागरिक हैं। राज्य को नागरिक नहीं बल्कि निवासी कहा जाता है। भारत में नागरिकता कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन से ली गई है। भारत की नागरिकता 1950 के अधिनियम पर आधारित है। नागरिकता में पहली बार संशोधन 1986 में किया गया था। नागरिकता होने के क्या क्या सबूत या कारण, जैसे हमारे पास पैन कार्ड है, आधार कार्ड है और गैर नागरिकों को ये सुविधाएं उपलब्ध नहीं कराया गया है। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि नागरिक की चर्चा भाग दो में की गई है, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक में। तो अनुच्छेद पाँच क्या कहता है कि संविधान प्रारंभ में दी गई नागरिकता, अर्थात जब संविधान बना तो उन सभी लोगों को नागरिकता दी गई जो उस समय भारत के अंदर थे। तो फ्रेंड्स, हम बात करें छठा, पाकिस्तान से भारत आए लोगों को नागरिकता कैसे दी जाए? अगर वो संविधान बनने से पहले आ जाते तो उनको नागरिकता दे दी जाती है, अगर संविधान के बनने के बाद आते हैं तो उनको नागरिकता नहीं मिलेगी। अनुच्छेद सातवां क्या कहता है? स्वतंत्रता के बाद भारत से पाकिस्तान चले गए ऐसे व्यक्ति जो संविधान बनने से लौट आए हैं तो उनको नागरिकता दे दी जाती है। और आठवां अनुच्छेद क्या कहता है? विदेशी भ्रमण एवं नौकरी करने पर भारत की नागरिकता समाप्त नहीं होगी। अनुच्छेद नौवां, विदेशी नागरिकता लेने पर भारत की नागरिकता को समाप्त कर दी जाएगी। अनुच्छेद दसवां क्या कहता है फ्रेंड्स? तो भारतीयों की नागरिकता बनी रहेगी तब तक जब तक कि वह कोई देश विरोधी कार्य नहीं करता। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करें कि अनुच्छेद ग्यारहवां क्या कहता है। नागरिकता संबंधित कानून संसद बनाती है। यह जिम्मेदारी कौन लेता है? गृह मंत्रालय को दी जाती है। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करें कि नागरिकता प्राप्त करने की विधियां। भारत में नागरिकता प्राप्त करने की पांच विधियां हैं। जन्म के आधार पर भारत में जन्म लेने वाले सभी बच्चों को नागरिकता दी जाएगी यदि उनके माता-पिता भारत के नागरिक हो, हम सभी। अब दूसरा क्या कहता है कि विदेश में जन्म लेने वाले बच्चों को भी नागरिकता दी जाएगी यदि उनके माता-पिता या दोनों ही, दोनों में से कोई एक भारत का नागरिक हो। ऐसे हम बात करते हैं शिखर धवन। तीसरा क्या कहता है, किसी विदेशी राज्य को भारत में मिला लिया, किसी विदेशी राज्य को भारत में मिला लेने पर वहां के लोगों को नागरिकता दे दी जाएगी। जैसे हम बात करते हैं सिक्किम को भारत में विलय होने के बाद वहां के लोगों को भारतीय नागरिकता दे दी गई। तो फ्रेंड्स, यहाँ हम बात कर लेते हैं कि नागरिकता बांग्लादेश के परगना जिले को भी नागरिकता दी गई है। पंजीकरण, इस विधि द्वारा नागरिकता प्राप्त करने के लिए व्यक्ति को पाँच साल लगातार भारत में रहना पड़ता है। इस विधि द्वारा राष्ट्रमंडल देशों को नागरिकता दी जाती है।
तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं छठा, देसीकरण। वैसा व्यक्ति जो भारत के किसी एक भाषा को ही जानता हो और भारत के प्रति सकारात्मक सोच रखता हो, वैज्ञानिक या कला में निपुण हो या रुचि रखता हो, दस साल वो भारत में रहा हो तो उसको नागरिकता दे दी जाएगी। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं ओवरसीज नागरिकता। इसे 2005 में लक्ष्मी मल सिंघवी समिति द्वारा जोड़ा गया। ये बड़े बड़े उद्योगपतियों को दिया जाता है जो विदेशी नागरिकता ग्रहण कर लिए हैं। इस नागरिकता को प्राप्त करने वाला व्यक्ति बिना वीजा के भारत आ सकता है। नोट ध्यान से सुनिएगा, देश विरोधी काम करने या पागल हो जाने या दूसरे राष्ट्र के प्रभाव में आ जाने पर गृह मंत्रालय द्वारा नागरिकता समाप्त कर दी जाएगी। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करें वीजा। किसी दूसरे देश में जाने के लिए अनुमति की आवश्यकता होती है। इन अनुमति को ही वीजा कहते हैं। बिना वीजा किसी दूसरे देश में प्रवेश नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करें पासपोर्ट। अपने देश को छोड़कर दूसरे देश में जाने के लिए खुद अपने देश से अनुमति लेनी पड़ती है, इसी को हम पासपोर्ट कहते हैं। तो फ्रेंड्स, हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, भाग तीन के बारे में हम पढ़ेंगे, यानी मौलिक अधिकारों के बारे में पढ़ेंगे, अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक।